जय श्री राम। आपने Ram Avatar के बारे में जानेंगे, आपको Ram Avatar कैसे हुए, राम जी ने की जाति के जो इतिहास के चार युगों में बांटा गया है, आज सब इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे राम जी ने माँ कौशल्या के कोख से जन्म लिया था और कैसे सुमित्रा और केकई उनकी माता थी। दोस्तों, वीडियो पर पहली बार आए तो jhalakdani चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज़ लाइक अवश्य करिए, क्योंकि आपको ऐसी पूजा से संबंधित ज्ञानवर्धक बातें, आपको महाभारत से संबंधित, रामायण से संबंधित, हमारे ग्रंथों से संबंधित, हिंदू धर्म के जितने भी ग्रंथ हैं उनसे संबंधित पूजा पाठ, उपाय, विधि, हर प्रकार की वीडियो की जानकारी jhalakdani चैनल पर दी जाती है। मानव जाति के इतिहास को चार युगों में बांटा गया है, सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग, कलयुग। आज कलयुग है। त्रेता युग की बात है। सरयू नदी के पावन तट पर एक सुंदर नगरी थी जिसका नाम था अयोध्या। सभी लोग जानते होंगे कि अयोध्या नगरी थी। श्री राम दशरथ अयोध्या के राजा थे। कहते हैं राजा दशरथ अयोध्या के राजा थे। उनकी तीन रानियां थी, कौशल्या, सुमित्रा और केकई थी। इनकी कोई संतान नहीं थी। राजा दशरथ जब शादी तीनों रानियों से उनका विवाह हो गया था, उसके बाद उनके कोई भी संतान नहीं थी, इसलिए राजा जो दशरथ थे वो बहुत दुखी रहते थे। एक दिन राजा दशरथ के कुल गुरु महर्षि वशिष्ठ थे। एक दिन उन्होंने अपने कुल गुरु से कहा, गुरुवर, संतान प्राप्ति का कोई उपाय बताइए। वशिष्ठ जी ने कहा, राजन, आप सच्चे मन से भगवान की प्रार्थना कीजिए। और कहते हैं ना कि हम जो सच्चे मन से मांगते हैं हमें अवश्य मिलता है। अगर हमारे मन में द्वेष है, छल है, कपट है, किसी चीज़ की हम निंदा करते हैं, बहुत ज़्यादा हम दूसरों की बुराइयां करते हैं, तो हमारा कोई भी कार्य सिद्ध नहीं होता है। भगवान भाव के भूखे हैं। आपको श्रद्धा से अगर आपको चढ़ाते हैं तो भगवान स्वीकार कर लेते हैं। और आपने देखा होगा अक्सर कि जो भी आप अपनी स्वेच्छा अनुसार देते हैं तो आपका वो पुण्य लगता है, वो दान भी लगता है। लेकिन अगर आपके अंदर भाव नहीं है, सच्चा मन नहीं है, तो आपकी पूजा भी सही नहीं होती है। सच्चे मन से की गई प्रार्थना भगवान अवश्य सुनते हैं। एवं आप पुत्र कामविष्ट नामक यज्ञ कीजिए, आपके मन की इच्छा अवश्य पूरी होगी। राजा दशरथ ने यज्ञ का आयोजन किया। इसके पुरोहित तरंगी ऋषि थे। पूर्वाहुति के समय यज्ञ कुंड में से भगवान अग्निदेव प्रकट होते हैं। जब हवन चल रहा था उसके बाद हवन में अग्निदेव प्रकट होते हैं। उन्होंने प्रसाद के रूप में राजा दशरथ को चरु यानी खीर प्रदान की। जो आम भाषा में खीर होती है वैसे चरु बोलते हैं, वो खीर प्रदान की। तीनों रानियों को आदर पूर्वक प्रसाद वितरण किया गया। इस इस प्रकार के फल में महारानी कौशल्या की कोख से भगवान ने पुत्र के रूप में जन्म लिया। माँ कौशल्या के रूप से भगवान ने पुत्र के रूप में जन्म लिया। ये चैत मास के शुक्ल पक्ष की नौवीं तिथि थी। दूसरे दिन दसवीं तिथि को रानी सुमित्रा के दो पुत्र हुए। नौवीं तो अक्सर सभी लोग जानते हैं कि नौवीं तिथि में भगवान राम जी का पूजन किया जाता है। अब हम लोग अक्सर जब भी नवरात्र खिलाते हैं तो आठवें पूजन के बाद में रामनवमी होती है, लेकिन दसवीं में जो है वो तिथि को रानी सुमित्रा के दो पुत्र हुए। रानी केकई को भी एक पुत्र प्राप्त हुआ। इस प्रकार महाराज दशरथ चार पुत्रों के पिता बन चुके थे और ये खुशी प्रदान करके उनके मन में बहुत ज़्यादा हर्ष था कि वो चार पुत्रों के पिता बन चुके हैं। महर्षि वशिष्ठ ने चारों राजकुमारों को नामकरण संस्कार कराया। कौशल्या के पुत्र का नाम राम रखा, सुमित्रा के पुत्रों का नाम लक्ष्मण और शत्रुघ्न और केकई के पुत्र का नाम भरत रखा गया। चारों भाइयों में सबसे बड़ा सबसे बड़े थे राम और वे अपनों से बड़ों को आदर करते थे, मान सम्मान देते थे, अपने से छोटों को बड़ा ही प्यार, स्नेह और दुलार देते थे। राम के साथ लक्ष्मण तथा भरत के साथ शत्रुघ्न थे। जोड़ी प्रसिद्ध हुई। चारों भाई सूर्य के उदय होने से पूर्व ही जाग जाते थे। सबसे पहले वे माता पिता और गुरु वशिष्ठ को चरण छूते थे। कहते हैं जब भी आप हिंदू धर्म में अगर आप भगवान की पूजा करते हैं और अपने माता पिता की पूजा नहीं करते तो आपकी पूजा भी भगवान स्वीकार नहीं करते हैं। इसलिए अगर पुत्र होता है जीवन में तो आपका पिता कितना ही दुष्ट क्यों ना हो, उसके कर्म अच्छे क्यों ना हो, लेकिन हिंदू धर्म में अपने पिता को पूजना बहुत ही पुण्य माना जाता है और वही उसी व्यक्ति की पूजा भी फलीभूत होती है। अगर वो भगवान को पूजता है, अपने पिता की सेवा नहीं करता या अपने पिता को मान सम्मान नहीं देता तो उसकी पूजा भगवान भी स्वीकार नहीं करते हैं। इसलिए वो सबसे पहले माता पिता और गुरु वशिष्ठ के चरण छूते थे। फिर शरीर को बलिष्ठ बनवाने के लिए सूर्य नमस्कार आदि व्यायाम करते थे। सरयू नदी में स्नान करते, फिर भगवान की पूजा करते थे। तब अच्छे अच्छे ग्रंथों का अध्ययन करते थे। वे क्षत्रिय बालक थे। क्षत्रियों का प्रमुख कार्य दुष्टों में समाज की रक्षा करना है। अतः वे प्रतिदिन घोड़ों पर सवार होकर जंगलों में जाते थे तथा धनुष, बाण एवं तलवार आदि शस्त्र चलाने का अभ्यास करते थे। तभी कभी हिंसक पशुओं को आखेट भी करते थे। राम में अनेक गुण थे, जैसे दीन दुखियों पर दया करना, इंसानियत बहुत ज़्यादा दिखाते थे, भावुक मन के थे, अपने से बड़ों का आदर करना, सदैव सत्य बोलना, कुछ भी हो जाए लेकिन छल कपट ये उनके अंदर नहीं था। वो हमेशा सदैव सत्य ही बोलना चाहते थे। उनको भगवान के रूप में ही पूजा जाता है, इसलिए आज भी कि वो सत्य के मार्ग पर थे। उनका स्वभाव बहुत ही मृदुल था, इसलिए अयोध्या नगर के निवासी उनको बहुत प्यार करते थे।
भरत, लक्ष्मण और शत्रुघ्न तीनों भाई राम की आज्ञा का पालन करते थे। वो बड़े थे और वो छोटे भाई थे, तो इसलिए वो भी राम की आज्ञा का पालन करते थे। जैसे भाई राम कहते थे वैसे ही भरत, लक्ष्मण और शत्रुघ्न तीनों भाई का आज्ञा का पालन करते थे। लेकिन राम के सम्मान भी वीर, दयावान एवं सत्यवादी थे। कहते हैं ये कहानी इन चार भाइयों की है जिन्होंने राजा दशरथ के रानियों से जन्मे थे और राजा दशरथ को खुशी प्रदान की, जिसके कारण वो दुखी रहते थे। तो इन्हें चार युगों में बांटा गया। दोस्तों, अगर ऐसे ही रामायण की कुछ बातें आपको जाननी है, जो बात आप नहीं जानते हैं तो हमसे कमेंट करके कमेंट भी कर सकते हैं। jhalakdani चैनल में आपका तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, आपने इतना प्यार और स्नेह दिया, हमारे आपका ही ये चैनल है। तो दोस्तों, फिर कुछ नया कुछ अलग और मैं आप लोगों के लिए लेकर आती रहूँगी। तब।